जी हाँ नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका चिर परिचित दोस्त पुनः उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में एक और नई औषधि लेकर के, एक और नया टॉपिक लेकर के दोस्तों, जो आपके लिए बेहद लाभकारी साबित होने वाला है दोस्तों, जो आपके लिए बहुत कारगर साबित होने वाला है दोस्तों। और सबसे बड़ी खूबसूरती कहें या सबसे अच्छी बात इसकी कि हर घर में ये होता है, बहुत ईजिली मिल जाता है कहीं भी दोस्तों। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मेथी के बारे में। आज की हमारी औषधि है दोस्तों मेथी। आइए जानते हैं मेथी के कुछ बेनिफिट्स दोस्तों। होता तो सभी के पास है, लेकिन कैसे इस्तेमाल करेंगे तो क्या उसका लाभ होगा, ये हम आपको बताते हैं दोस्तों। एक अनुसंधान के अकॉर्डिंग मेथी के बीज में पाया जाने वाला सेपोनिन पुरुषों में पाए जाने वाले टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन में उत्तेजना पैदा करता है, जिससे कि पुरुषों में सेक्स क्षमता बढ़ जाती है दोस्तों। त्वचा रोग को ठीक करता है। जी हाँ, मेथी त्वचा रोग जैसे कि फोड़े, फुंसियाँ, जलने या घाव इत्यादि जैसे रोगों पर लगाने से उसमें राहत देता है दोस्तों। पाचन क्रिया में सहायक। जी हाँ, मेथी को छाछ में मिलाकर पीने से हमारे पाचन तंत्र को बहुत ही मजबूती मिलती है। अगर खाने के बाद काफ़ी देर से खाना पच रहा है तो इसका इस्तेमाल शुरू कर दें और फ़र्क देख लें दोस्तों। बालों में रूसी को दूर करता है। जी हाँ, मेथी को दही में मिलाकर बालों में लगाने से रूसी दूर हो जाती है। इस प्रक्रिया को कम से कम एक सप्ताह या सप्ताह में दो बार इस्तेमाल करना चाहिए, आपको रूसी से छुटकारा मिल जाएगा दोस्तों। मधुमेह की बीमारी में, जी हाँ, रोजाना एक चम्मच मेथी के पाउडर को खाने से शुगर लेवल कम हो जाता है दोस्तों। जॉइंट पेन, जी हाँ दोस्तों, अगर आपको जोड़ों का दर्द है तो मेथी के हरे पत्तों को लेकर गर्म पानी में तीन चार मिनट बॉईल करके उसे सीधे साबुत खाएं। इससे आपको घुटनों के दर्द और दूसरे जॉइंट पेन में काफ़ी रिलीफ मिलेगा। पीठ का दर्द, जी हाँ दोस्तों, अगर आप बैक पेन से परेशान रह रहे हैं तो मेथी का सेवन शुरू कर दें, आपको इसका असर 30 से 50 दिनों में दिखना शुरू हो जाएगा। मोटापे को घटाए, जी हाँ, अगर आप मोटापे से ग्रस्त हैं तो आपको मेथी के दाने को रेगुलर खाना चाहिए। एक रिसर्च के अकॉर्डिंग मेथी दाना मोटापे को घटाने में लाभकारी होता है। अगर आप खान पान पे कंट्रोल और लगातार मेथी खाते हैं तो आपका मोटापा कम हो जाएगा दोस्तों। गौरतलब है कि भारत में कढ़ी और सब्जियों में इस्तेमाल की जाने वाली मेथी मुख्य तौर पर राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, हरियाणा और पंजाब में उगाई जाती है। बालों के लिए भी मेथी दाना को गलाकर पेस्ट बनाकर उपयोग किया जाता है। इससे बाल मुलायम, काले और चिकने होते हैं दोस्तों। तो अगली बार हम आप सभी से मिलेंगे दोस्तों एक और नई औषधि लेकर के, एक और नया टॉपिक लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद।